नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है निलत पॉल और आप देख रहें टेकी जी हिंदी दोस्तों आज हम देखेंगे कैसे लैपटॉप का बैटरी का हेल्थ आप चेक कर सकते हैं यह बहुत आसान तरीका है आप एक दू मिनिट का अंदर ही आपका या किसी का लैपटॉप का बैटर बैटरी का हेल्थ कैसा है तो चलिए वीडियो को सुरू करते है लैपटॉप का बैटरी चेक करने से पहले रान अप्शन में आपको टाइप करना है cmd और इंटर की को प्रेस करना है प्रेस करने के बाद यहां पर एक कमंड आपको टाइप करना है यहां पर दो वाट का जो कमंड है वो है power cfg slash battery reboot और इंटर को प्रेस करना है मैं फीर से एक पर टाइप करता हूं और इंटर को प्रेस करता हूं और थोड़ी देर मैं वेट करता हूं और देखिए यहां पर दिखा रहा है battery life report save to the file path c backspace user battery report.html यहां पर एक path show कर रहा है और इस path का अंदर battery report save हो चुका है इसको मैंने control c करके copy करता हूं और file explorer को open करता हूं और यहां पर उस path को paste करता हूं और enter को paste करता हूं और देखिए यहां पर automatic एक battery report का html file open हो चुका है और यहां पर computer का सारे details यहां पर show कर रहा है जैसे desktop का नाम का है और product का नाम क्या है बाजबासन कितना है यहां पर देखना है battery report तो यहां पर देखिए बैटरी अभी 98% से 94% हो चुका है आप देख सकते है 94% में यहां पर बैटरी आकर चेक करता हूं देखिए यहां पर 92% हो चुका है तो इस तरह यहां पर battery report आप चेक कर सकते हैं और यहां पर देखिए बैटरी जो में चीज देखना है 41,998 मिली वाट आवर फूल चार्च कैपासिटी 26,756 मिली वाट आवर तो यहां पर आप चेक कर सकते हैं बैटरी का लाइफ कितना है उसके लिए आपको क्लकुलेटर को ओपन करना है और उसके बाद फूल चार्च कैपासिटी को डिजाइन कैपासिटी से डिवाइट करना है तो फूल चार्च कैपासिटी है 26,756 इसको डिवाइट करना है 41998 के से और इजी केल्टू को प्रेस करना है देखिए बैटरी का हेल्थ अभी 0.63% अभी एविलेबल है मतलब बैटरी का हेल्थ यहां पे काफी सही है यह 50% से ज्यादा हेल्थ अभी बाकी है तो दोस्तों इस तरह आप किसी भी लैप्टॉप का बैटरी का हेल्थ आप चेक सकते हैं आप नीचे सक्षक्राइब करके देख सकते हैं यह we can't uh and us फूल चर्ज में कितना उज वो इस तरह किसी भी नहांब्योर में?